Hello students, dear students, आज हम Determinant का फोर्थ लेक्चर से स्टार्ट करेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आप हमारे चैनल्स पर नए हैं तो please like, subscribe and share ज़रूर करें। तो चलिए आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं डियर स्टूडेंट्स। देखिए, भिन्न कोटि के सारणी एवं उनका विस्तार, determinants of difference, difference order and their expansion. ठीक है डियर स्टूडेंट्स, इसमें हम लोग क्या-क्या सीखने वाले हैं डियर स्टूडेंट्स। एक कोटि के आव्यूह का सारणी कैसे डिफाइन करेंगे, इसके बाद आपके पास में द्वितीय कोटि के आव्यूह का सारणी हम लोग कैसे निकालते हैं, इसके बाद तृतीय कोटि के आव्यूह का सारणी हम लोग कैसे फाइंड करेंगे। अब ये मत पूछ लें सर फोर बाई फोर का कैसे होगा, UP Board में डियर स्टूडेंट्स आपके पास में फोर बाई फोर का नहीं दिया हुआ है, आपको पढ़ना भी नहीं है। ठीक है, एडवांस में ये चीज़ें सिखाई जाती हैं। ठीक है, अगर आपको सीखना है तो आप प्लीज़ कमेंट करिएगा, हम उस पर लेक्चर्स बना देंगे। ठीक है ना। तो डियर स्टूडेंट्स, हमें अभी मोस्टली मैं बताऊं आपको वन बाई वन का Determinant कैसे डिफाइन करेंगे, टू बाई टू का कैसे डिफाइन करते हैं, थ्री बाई थ्री का। हम लोग इसका Expansion सीखेंगे, यानी उसका प्रसार हम लोग कैसे करेंगे। ठीक है, तो प्रसार करने के कई तरीके होते हैं। ठीक है ना, हम वन बाई वन करके सीखेंगे, एकदम बेसिक से चल रहे हैं डिटरमिनेंट्स। ठीक है, आपका एक भी मैं टॉपिक इसमें रिमूव नहीं करूंगा, सारे टॉपिक्स मैं करा दूंगा। ठीक है, तो चलिए हम सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे डियर स्टूडेंट्स एक कोटि के आव्यूह का determinants of matrix of order one.
सारणी,
देखिए डियर स्टूडेंट्स, हम इसमें order 1 के लिए, order 2 के लिए, order 3 के लिए हम लोग Expansion कैसे करेंगे। आपके पास में कोई भी मैट्रिसेस अगर गिवन होगा तो उसका हम लोग डिटरमिनेंट्स कैसे फाइंड करेंगे। ठीक है ना। तो डियर स्टूडेंट्स, हमने देखिए इसमें लिख क्या रखा है, यदि आव्यूह capital A equal to A one one, इसका मीनिंग क्या है डियर स्टूडेंट्स, इसका मीनिंग ये है आपके पास में इसमें फर्स्ट रो है, फर्स्ट कॉलम्स है, यही ना, first row and first column, बात क्लियर। तब अगर हम उसका क्या निकालते हैं, डिटरमिनेंट्स निकालते हैं, तो मैंने क्या ब-, बताया था आपको, दो लाइंस खींचना है बस। ठीक है ना। तो इसमें जो भी एलिमेंट रहेगा वो आपके पास में आंसर आ जाएगा। बात क्लियर। देखो कैसे, अर्थात मैं इसको क्या बोल सकता हूं, एक कोटि के एक कोटि के आव्यूह का सारणिक जो होता है, एक कोटि का अगर कोई भी सारणिक होगा, ठीक है, एक कोटि का अगर आपके पास में कोई भी आव्यूह, उसका अगर हम लोग सारणिक निकालते हैं, जो एलिमेंट रहेगा वो स्वयं ही होता है, ठीक है, स्वयं अवयव ही होता है। एक कोटि के आव्यूह का सारणिक स्वयं वह अवयव ही होता है। बात क्लियर है? जैसे देखो यहाँ पे आपको समझ में आएगा जब मैं एग्जाम्पल्स आपको बताऊंगा। जैसे आपके पास ये मान लीजिए आपके पास में मैट्रिक्स है टू, ठीक है, ये मैंने क्या लिख रखा है टू। अब इसका सर आप डिटर्मिनेंट्स निकाल दीजिए। अगर आपके पास में ये है, देखो मैंने डिटर्मिनेंट्स निकाला, अब इसमें अगर माइनस होता तो माइनस ही लिखता, अगर प्लस है तो प्लस ही लिखेंगे, ठीक है। तो आपके पास आंसर कितना आया टू। इसका मीनिंग ये है अगर आपके पास में वन बाई वन का ऑर्डर दिया है डियर स्टूडेंट्स, तो इसमें हम लोग करेंगे क्या, एक कोटि का आव्यूह जो होगा सारणिक स्वयं एक अवयव ही होता है। इसका मीनिंग ये है जो आपके पास में मैट्रिसेस है उसका जो एलिमेंट है वही डिटर्मिनेंट्स की वैल्यू होती है। वही क्या होता है, अगर आपके पास में ऑर्डर क्या है डियर स्टूडेंट्स वन है तभी होगा, अगर ऑर्डर टू हो गया तो चेंज हो जाएगा। देखिए सेकंड क्या बोलता है, द्वितीय कोटि के आव्यूह का सारणिक हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे। तो डियर स्टूडेंट द्वितीय कोटि के सारणी का विस्तार करने के लिए मुख्य विकर्ण के अवयवों के गुणनफल। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है मुख्य विकर्ण क्या होता है, इसीलिए मैंने बता रखा है कि मैट्रिसेस के जो मैंने लेक्चर्स मैंने आपको प्रोवाइड कर रखा है ना, उन लेक्चर्स को थोड़ा-थोड़ा देखते रहो। अगर आपको मैट्रिसेस आता है तो कोई दिक्कत नहीं, मुख्य विकर्ण क्या होता है वो आपको पता चल गया होगा, नहीं पता है तो कोई दिक्कत नहीं, मैं फिर भी बताऊंगा, ठीक है। देखो द्वितीय कोटि के सारणी का विस्तार, द्वितीय कोटि के सारणी का विस्तार डियर स्टूडेंट्स करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, मुख्य विकर्ण के अवयवों का गुणनफल, सबसे इंपॉर्टेंट बात, मुख्य विकर्ण के अवयवों का गुणनफल में से दूसरे, अभी तो पहला था, दूसरे विकर्ण के अवयवों का गुणनफल क्या कर देते हैं, घटा दिया जाता है, ठीक है। अभी मैं मैट्रिक्स लिखूंगा, फिर डिटर्मिनेंट्स लिखूंगा, मुख्य विकर्ण क्या होते हैं, विकर्ण क्या होते हैं, ठीक है। आपको मैं बताता हूं एग्जाम्पल के माध्यम से। देखो मैं यहाँ पे टू बाई टू का ही कोई एलि-, अ, मतलब मैट्रिक्स ले लेता हूँ। जैसे आपके पास में डियर स्टूडेंट्स ये मैंने लिखा, आपके पास में two three four four and six ये मैंने लिख दिया, ठीक है। इसका मुझे करना क्या है सर, डिटर्मिनेंट्स निकालना है। ये लीजिए, मैंने लिख दिया टू थ्री फोर एंड सिक्स। देखिए यहाँ पे मुख्य विकर्ण के अवयवों का गुणनफल, मुख्य विकर्ण डियर स्टूडेंट्स इसको बोलते हैं, प्रिंसिपल डायगोनल ये होता है, ठीक है। अब इसमें ये भी विकर्ण होता है, अब ध्यान दीजिएगा, वहां अलग थी, मैट्रिसेस में अलग था, यहाँ देखिए दो विकर्ण हो गए, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स ये मुख्य विकर्ण होता है, ठीक है, ये विकर्ण होता है, क्लियर। तो हमारे पास में टू का सिक्स से मल्टीप्लिकेशन करेंगे ट्वेल्व आएगा, फोर का थ्री से मल्टीप्लिकेशन ट्वेल्व आएगा, twelve minus twelve equal to कितना, जीरो। मैंने क्या किया, आपके पास में जो मुख्य विकर्ण के एलिमेंट है उसका मल्टीप्लिकेशन करो, मल्टीप्लिकेशन करो, इसके बाद जो आपके पास में जो विकर्ण है इनका भी मल्टीप्लिकेशन करो और क्या कर दीजिए, घटा दीजिए। और ये चीज़ें तो कॉमन है, मैंने आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड में सब सिखा रखा है, यहाँ तो आपको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आप सबसे पहले इनको नोट करिए, इसके बाद हम order 3 के बारे में डिस्कस करेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स आप या तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए या तो आप इसको वीडियो पॉज करके आप इसको नोट करिए, ठीक है, क्योंकि अब मैं इसको रब करूंगा, ठीक है ना। तृतीय कोटि के आव्यूह का सारणिक डियर स्टूडेंट्स हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे, determinant of matrix of order 3, ठीक है। तो हमने dear students one by one का Determinant कैसे निकालते हैं, टू बाई टू का कैसे निकालते हैं, इसके बाद थ्री बाई थ्री का हम लोग कैसे निकालेंगे। सबसे पहले हम लोग ये जो चीज़ें मैंने लिख रखा है ना, इसको आप सबसे पहले आप अच्छे से देखिए, क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, मैं आपको बहुत अच्छे से समझाऊंगा, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स इसमें देखिए तृतीय कोटि के आव्यूह के सारणी का सारणी का मान जो होता है द्वितीय कोटि के सारणी के पदों में ज्ञात किया जाता है। अगर आपके पास में थ्री बाई थ्री का order है तो हम लोग उसको किस में ब्रेक करेंगे, टू बाई टू के फॉर्मेट में ब्रेक करेंगे, यानी order 2 के फॉर्मेट में हम लोग ब्रेक करते हैं, ठीक है। जिसे सारणी की पंक्तियां या स्तंभ के सापेक्ष हम लोग क्या करते हैं, Expansion करते हैं, यानी विस्तार करते हैं, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। इसमें देखिए हमारे पास में जब भी हम लोग थ्री बाई थ्री का Expansion करेंगे ना, चाहे मैं आर वन से करूं, चाहे are to से, चाहे आर थ्री से, ठीक है, या C one C two C three से। यहाँ देखिए मैंने एक लैंग्वेज और लिख रखा है, तृतीय कोटि के आव्यूह का जो हम लोग Expansion करेंगे कितने तरह कितने तरह से कर सकते हैं, सिक्स प्रकार से, यानी छह प्रकार से किया जा सकता है। आप यहाँ पे डियर स्टूडेंट्स लिख सकते हो, अगर मैं यहाँ पे लिखना चाहूँ आपके पास में छह प्रकार कौन कौन से हो सकते हैं। एक तो डियर स्टूडेंट्स आर वन होगा, are to होगा और ये आर थ्री. इसी प्रकार हमारे पास में C one, C two and C three होगा। अगर आप इसको काउंट करोगे डियर स्टूडेंट्स ये सिक्स टाइप के आएंगे, ठीक है।
तो जब भी हम लोग थ्री बाय थ्री का हम लोग Expansion करेंगे तो वहाँ पे मैं या तो मैं आर वन से करूँ, यानी फर्स्ट रो से, या सेकंड रो से, या थर्ड रो से, ठीक है, या मैं बोल सकता हूँ dear student first column, second column and third column, किसी से भी प्रसार करिए। यानी थ्री बाय थ्री का जब हम लोग Expansion करेंगे वो कितने तरह से डियर स्टूडेंट्स कर सकते हैं, सिक्स टाइप से, ठीक है। इसके बाद डियर स्टूडेंट्स आपके पास में यहाँ पे जो सेकंड पॉइंट मैंने लिख रखा है, सारणी की किसी भी पंक्ति या स्तंभ के सापेक्ष अगर हम लोग उसका विस्तार कर रहे हैं, उसका Expansion कर रहे हैं, तो जो हमारे पास में सारणी की वैल्यू आएगी, ठीक है, यानी या तो डियर स्टूडेंट मैं रो मेथड से करूं या तो मैं कॉलम मेथड से करूं, जो उसका Expansion आएगा, यानी जब हम Expansion करेंगे जो सारणी की वैल्यू आएगी, यहाँ देखो क्या आएगा डियर स्टूडेंट, समान आएगा, ठीक है। आप चाहे तो C one, C two, C three किसी से भी प्रसार करिए, या R one, R two, R three से किसी से भी प्रसार कर लीजिए, दोनों की वैल्यूज क्या आएंगी, सेम आएंगी, इक्वल आएंगी। बात क्लियर है ना। अब यहाँ पे देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या लिख रखा है, मतलब कोटि थ्री वाले सारणी का विस्तार करते समय हम निम्नलिखित क्रम में चिन्ह का प्रयोग करते हैं। देखो मैं यहाँ पे डियर स्टूडेंट चिन्ह मेंशन कर देता हूं। अगर आपके पास में कोई भी सारणिक है वो कितने बाय कितने की है, थ्री बाय थ्री की, ठीक है। तो यहाँ पे जो हम लोग साइन लेंगे डियर स्टूडेंट, प्लस लेंगे, फिर माइनस लेते हैं, फिर प्लस लेते हैं, ठीक है, फिर माइनस लेंगे, फिर प्लस लेंगे, फिर माइनस, फिर डियर स्टूडेंट्स क्या लेंगे, प्लस माइनस प्लस। अब देखिए डियर स्टूडेंट्स, ये आपके पास में ये जो है ना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आर वन, यानी ये फर्स्ट रो है। और ये क्या है डियर स्टूडेंट्स आपके पास में, ये है are to यानी सेकंड रो, और ये आपके पास में क्या है, इसको हम लोग थर्ड रो बोलेंगे, ठीक है। तो यानी R one, R two, R three किसी से भी आप प्रसार करिए, यानी मैं अगर मैं आर वन से प्रसार कर रहा हूं तो प्लस माइनस प्लस यूज करेंगे। Are to से अगर मैंने Expansion किया तो यानी माइनस प्लस माइनस लेंगे। आर थ्री से अगर मैं Expansion कर रहा हूं तो प्लस माइनस प्लस लेते हैं। और यही चीज आपके पास में कॉलम का भी यही सिस्टम है। ये आपके पास में ये सी वन होगा और ये आपके पास में सी टू होगा और ये आपके पास में क्या होगा, सी थ्री, यानी ये आपके पास में सी वन, ये आपके पास में सी टू एंड ये आपके पास में सी थ्री। यानी आप देखेंगे डियर स्टूडेंट जो साइन है रो एंड कॉलम के दोनों को इक्वल साइन है, ठीक है। तो आप किसी भी प्रकार से आप Expansion करिए, दोनों का आंसर रिजल्ट जो आएगा डियर स्टूडेंट्स इक्वल आएगा, ठीक है। मैं आपको एक एग्जांपल्स बता देता हूँ थ्री बाई थ्री का, यानी जब हम लोग प्रसार करेंगे डियर स्टूडेंट्स उसकी वैल्यू कैसे आएगी, मैंने साफ-साफ लिख रखा है। आप चाहे कॉलम से करिए चाहे रो से करिए डियर स्टूडेंट्स, आंसर कितना आएगा, सेम आएगा, ठीक है। आप इसकी नोट्स अच्छे से बनाते जाइएगा डियर स्टूडेंट्स, क्योंकि मैं सारे पॉइंट्स यहाँ पे लिख रहा हूँ। तो डियर स्टूडेंट्स अगर आप हमारे चैनल्स पे नए भी हैं तो please like subscribe and share ज़रूर करिएगा, ठीक है। देखिए हमारे पास में हम कोई भी मैट्रिसेस, अ, मतलब डिटरमिनेंट्स ले लेते हैं थ्री बाई थ्री का, ठीक है। अब ये हमारे पास में हम वन टू वन ले लेते हैं, टू वन सिक्स ले लेते हैं, वन जीरो ज़ीरो ले लेते हैं, ठीक है। अब ये आप अगर आप आर वन से प्रसार करना चाहो या are to से प्रसार करिए या आर थ्री से करिए, सबका आंसर एक ही आएगा। या तो आप सी वन से करो या सी टू से या सी थ्री से, किसी से भी प्रसार करो। मैं डियर स्टूडेंट्स यहाँ पे लिखता हूँ आर वन से प्रसार करने पर, किससे प्रसार कर रहा हूँ, आर वन से। आप किसी से भी प्रसार करिएगा, आर वन से प्रसार करने पर, ठीक है। यानी जब हम लोग Expansion करेंगे डियर स्टूडेंट, तो मैंने आपको क्या बोला था, प्लस माइनस प्लस लिखेंगे। और मैंने एक चीज़ और आपको मैंने बताया था, इसको टू बाई टू में ब्रेक करना है, प्लस लिखा माइनस लिखा और फिर क्या लिखेंगे, प्लस लिखेंगे। मैंने आपको पहले भी नियम मैंने बता दिया, रूल्स में टू बाई टू को ब्रेक करना है। आर वन से प्रसार कर रहे हैं, इसके जो एलिमेंट्स हैं आप लिखो यहाँ पे, यहाँ पे फर्स्ट लिखना पड़ेगा, यहाँ पे टू लिखना पड़ेगा, यहाँ पे वन लिखना पड़ेगा। बात क्लियर है। अब डियर स्टूडेंट्स आप यहाँ पे देखिए, इसमें हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे क्या करते हैं, ये तो वन टू वन आपने लिख दिया, one two one plus minus plus आपने यूज कर लिया ना। इसके बाद इसको छुपाओ आप, ठीक है। ये जो एलिमेंट बच रहा है इसमें आपको लिखना है वन सिक्स फिर जीरो जीरो। अब इसको सेकंड छुपाना, ये जो एलिमेंट बच रहे हैं ना इनको लिखना है, यानी टू वन फिर कितना सिक्स जीरो। अब ये थर्ड वाले को छुपा लीजिए आपके पास में, तो आपके पास में ये टू मिलेगा, वन मिलेगा, यहाँ पे वन और यहाँ पे जीरो। अब मैंने आपको टू बाई टू का Expansion मैंने आपको अच्छे सिखा रखा है। तो डियर स्टूडेंट्स यहाँ पे वन यानी वन का जीरो में मल्टीप्लिकेशन जीरो, जीरो का सिक्स में करिए जीरो।
माइनस टू इसका इसमें करेंगे तो डी स्टूडेंट ज़ीरो, वन का सिक्स में करो तो यानी सिक्स मिल जाएगा, प्लस का वन, टू का ज़ीरो में करिए ज़ीरो और इसका इसमें करिए तो आपके पास में वन मिल जाएगा, ठीक है। तो वन माइनस, देखिए यहाँ पे आपके पास में रिजल्ट क्या मिला, यहाँ पे वन आया, सॉरी, यानी ज़ीरो का ज़ीरो माइनस ज़ीरो यानी ज़ीरो ज़ीरो का वन में मल्टीप्लिकेशन ज़ीरो मिल जाएगा, माइनस माइनस का सिक्स है यानी माइनस का टू यानी कितना मिल जाएगा, प्लस का ट्वेल्व मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या मिला डियर स्टूडेंट, ज़ीरो माइनस वन यानी आपके पास में माइनस वन आ जाएगा, यानी twelve minus one equal to कितना, इलेवन, ठीक है। अगर मैं डियर स्टूडेंट्स में आर थ्री से अगर मैं Expansion करता, ठीक है, देखो अगर मैं आर थ्री से भी Expansion कर रहा हूँ, आर थ्री से थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा। क्यों जल्दी होगा, मैं आपको जब मैं आपको डिटरमिनेंट्स के रूल्स में सिखाऊंगा, प्रॉपर्टी सिखाऊंगा, तो वहाँ पे आपको मैं बताऊंगा कि इसका प्रसार कैसे जल्दी होगा, ठीक है। देखो फिर भी मैं यहाँ पे आपको छोटी-छोटी चीज़ें करके मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपके पास में किसी भी रो में या किसी भी कॉलम में मैक्सिमम ज़ीरो, यहाँ पे देखिए डियर स्टूडेंट ज़ीरो कितने मिल रहे हैं, दो, तो अभी तो आप प्रसार सीख ही रहे हो, तो यानी आपके पास ये प्लस होगा, फिर माइनस होगा, फिर प्लस होगा, यानी प्लस माइनस प्लस ऐसे करोगे ना। ये देख लीजिए दो टर्म्स तो क्या हो गए, ज़ीरो हो गए, ये तो खत्म हो गए, इसका मतलब आर थ्री से आपने प्रसार किया, ये मिला। टू का सिक्स में मल्टीप्लाई करो कितना होगा, यानी ये आपके पास में मैं लिख लेता हूँ टू वन वन एंड सिक्स, देखिए यानी ट्वेल्व माइनस वन, इधर सारे ज़ीरो मिलेंगे, ठीक है। आप इसको एक्सपेंड कर लेना, आपके पास में इलेवन आ गया। इसी प्रकार डियर स्टूडेंट्स अगर हम लोग क्या करें, कॉलम से अगर प्रसार करते हैं, ठीक है, कॉलम से भी आप चाहे सी वन से, चाहे सी टू से, चाहे सी थ्री से, किसी से भी Expansion करोगे ना, उसकी वैल्यू क्या आएगी, इक्वल आएगी। आप Expansion करके देखिएगा, ठीक है, सी वन से करिएगा या सी टू से करिए या सी थ्री से, किसी से भी प्रसार करिए, वैल्यू क्या आएगी, इक्वल ही आएगा। तो डियर स्टूडेंट्स हम लोग order one and order two and order three के बारे में मैंने आपको अच्छे से बताया, तो आप ये लेक्चर्स आप अच्छे से देखिएगा, क्योंकि नेक्स्ट जो वीडियो हमारा होगा उसमें क्वेश्चन चलेंगे, आपको मैं क्वेश्चन बहुत ही सिंपल तरीके से सिखाऊंगा। तो डियर स्टूडेंट्स अगर आप हमारे चैनल्स पे नए हैं तो please like subscribe and share ज़रूर करें। तो आज का लेक्चर हम यहीं पे फिनिश करेंगे। Thank you very much.